Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, सावधान रहने वाली बात यह है कि हमारे देश में फेक नोटिस, लेटर, अफवाहें तो चलती ही रहती हैं, मगर शिक्षा के क्षेत्र में 24 Fake University हैं जो स्टूडेंट का फ्यूचर ख़राब करती हैं और पेरेंट्स का पैसा बर्बाद करती हैं। स्टूडेंट इसमें फ़ीस देकर admission लेते हैं, कोर्स कंप्लीट होने के उपरांत जब डिग्री मिलती है और जॉब के लिए तलाश करते हैं तब पता चलता है कि ये डिग्री और University दोनों ही फेक हैं। तब तक समय निकल चुका होता है और स्टूडेंट बर्बादी की कगार पर आ जाता है। मेडिकल फील्ड में एमबीबीएस, बीडीएस, वेटनरी और आयुष कोर्सेज के लिए admission की बात करें तो इसमें admission एमसीसी और स्टेट काउंसलिंग अथॉरिटी द्वारा दिया जाता है, तो इसमें बिल्कुल फेयर admission होता है। इसमें आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, इसमें कोई किसी प्रकार की गड़बड़ी नहीं होती। जो भी admission होता है वो बिल्कुल सही admission होता है। इंडिया में एकमात्र एक University सिंघानिया University ही ऐसी है जो एनएमसी से अप्रूव्ड नहीं है। इसके बारे में मैं पहले भी बता चुका हूं और एनएमसी ने भी इसके बारे में नोटिस दे रखा है कि एमबीबीएस admission के लिए सिंघानिया University अधिकृत नहीं है। अब एमबीबीएस, बीडीएस, वेटनरी और आयुष में admission नहीं होने की वजह से काफ़ी स्टूडेंट अन्य कोर्सेज में भी admission लेते हैं। इसमें बहुत सारे मेडिकल कोर्सेज भी शामिल हैं। तो बाकी कोर्सेज में admission लेने से पहले आप अपने University के बारे में अच्छी तरह से जांच पड़ताल कर लें, उसके बाद उसमें admission लें, क्योंकि आज के दिन इंडिया में 24 ऐसी फर्जी University हैं जिनको यूजीसी द्वारा मान्यता नहीं मिली है। दो ऐसे इंस्टीट्यूशन हैं जो यूजीसी की गाइडलाइन फॉलो नहीं कर रहे हैं, तो उनका केस अभी कोर्ट में चल रहा है। तो इन फर्जी University की लिस्ट यूजीसी ने जारी कर दी है। इनमें सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश की आठ फर्जी University हैं। सबसे पहले हम इनकी बात करें तो ये हैं वाराणसी संस्कृत विश्वविद्यालय वाराणसी, इसके बाद में है महिला ग्राम विद्यापीठ इलाहाबाद, इसके बाद में है गांधी हिंदी विद्यापीठ इलाहाबाद, इसके बाद national University of electro complex homeopathy Kanpur, Netaji Subhash Chandra Bose मुक्त विश्वविद्यालय अलीगढ़, इसके बाद आगे है उत्तर प्रदेश विश्वविद्यालय मथुरा, इसके बाद में महाराणा प्रताप शिक्षा निकेतन विश्वविद्यालय प्रतापगढ़ और इंद्रप्रस्थ शिक्षा परिषद नोएडा। तो ये आठ ऐसे फर्जी University हैं जो उत्तर प्रदेश में सिचुएटेड हैं और इनको मान्यता नहीं है। तो इनमें आपने जो यूपी के कैंडिडेट हैं, अन्य स्टेट के कैंडिडेट हैं, इन University में admission नहीं लेना है आपने। इसके बाद में दिल्ली में भी सात ऐसे फर्जी विश्वविद्यालय हैं। इनमें है commercial University limited, संयुक्त राष्ट्र विश्वविद्यालय, व्यावसायिक विश्वविद्यालय, एडीआर केंद्रित न्यायिक विश्वविद्यालय, भारतीय विज्ञान और इंजीनियरिंग संस्थान, स्वरोजगार के लिए विश्वकर्मा मुक्त विश्वविद्यालय, आध्यात्मिक विश्वविद्यालय। तो ये ऐसे सात फर्जी University दिल्ली में हैं। इसके अलावा उड़ीसा और पश्चिम बंगाल में दो विश्वविद्यालय ऐसे हैं जो फर्जी हैं। कोलकाता की बात करें तो Indian Institute of Alternative Medicine Kolkata, और इसके अलावा दूसरा है Institute of Alternative Medicine and Research Kolkata. इसके अलावा उड़ीसा की बात करें तो नव भारत शिक्षा परिषद राउरकेला और North Orissa University of Agriculture and Technology. तो ये University भी फर्जी हैं। कर्नाटका, केरल, महाराष्ट्र, पुडुचेरी में भी एक एक फर्जी University हैं। इनमें है Shri Bodhi Academy of Higher Education Puducherry, Christ New Testament Deemed University Andhra Pradesh, Raja अरबी विश्वविद्यालय Nagpur, Saint John's University Kerala. तो ये हैं वो फर्जी University हैं। कर्नाटका में भी एक फर्जी University है, बड़गवी सरकार World Open University Education Society Karnataka. तो ये इसकी लिस्ट दे रखी है इसमें पूरी की पूरी। तो आप इन University में admission न लें, क्योंकि ये हैं वो सारी की सारी फर्जी University हैं इसमें। तो मेरा इस Video के ज़रिए आपको यही सावधान करना था कि आप किसी भी University में admission लेने से पहले पूरी जांच पड़ताल कर लें, ताकि आपका फ्यूचर सेफ रहे। आप अच्छी University से अच्छा कोर्स करके अच्छी डिग्री लेके अपना जॉब सर्च कर सकें और जॉब कर सकें। तो दोस्तों, ये एक छोटा सा आपके लिए अपडेट था, आपको सावधान करना था। मिलेंगे नए Video में नई अपडेट के साथ में, तब तक मैं आपसे लेता हूँ विदा। जय हिंद।